हमारे चैनल पे स्वागत है आपका। तो चलिए आज हम बनाते हैं बाजरा की रोटी। तो सबसे पहले उसके लिए हमने दो कप बाजरा लिया है, ये देखिए आप देख सकती हैं। उसके बाद इसमें हम हल्का सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा बिल्कुल फीका चाहिए नमक हमें। ये देखिए छोटा चम्मच। उसके बाद इसमें हम आधा छोटा चम्मच अजवाइन इसको हाथों से मसल कर क्रश करके डाल देंगे इस तरीके से, आप देख सकती हैं। इसके बाद इसमें हम दो चम्मच घी डाल देंगे। इससे जो हमारा रोटी बनेगा वो क्रिस्पी बनेगा बिल्कुल भी। आप चाहें तो तेल भी डाल सकती हैं इसमें। इसे अब हम साइड में रखेंगे। उसके बाद एक बर्तन लेंगे, उसमें हम जिस कप से बाजरा को हमने नाप के लिया है आटा, उसी कप से हम एक कप पानी लेंगे, आप देख सकती हैं। उसके बाद इस पानी को हम उबालेंगे, ये देखिए। और जब ये पानी हमारा बॉईल हो चुका है तो जो हमने आटा, घी, नमक और अजवाइन मिला के रखा था, इसको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद जो पानी हमने गर्म किया है, इस पानी से हमें इसमें थोड़ा थोड़ा डालकर बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से मिलाएंगे हम इसे बाजरा के आटा को। ये देखिए पानी बहुत गर्म है, खौल खौल रहा है। हमें गर्म पानी से ही इसे गूँथना है इस तरीके से। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गूँथे, नहीं तो आपका आटा गीला हो सकता है। ये देखिए, और अब हमने अच्छे से मिला लिया इसे। मिलाकर अब हम इसे ढक कर दस मिनट तक रख देंगे। दस मिनट हो चुका है तो अब हमारा इतना ठंडा हो चुका है कि हम हाथों से आसानी से छू सके इसे। ये देखिए, तो इसको अब बिल्कुल अच्छे तरीके से हाथों से मसल मसल कर, जैसे हम नॉर्मल गेहूं के आटा के रोटी गूँथते उसी तरीके से इसे गूँथ लेंगे। ये देखिए, उसके बाद आटा को हमने गूँथ लिया है। अब हम इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए हमारा आटा। ये देखिए दो से तीन चम्मच हमारा करीब पानी बच चुका है। उसके बाद इसे हम बिल्कुल अच्छे तरीके से बिल्कुल मसल मसल कर बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे इन बाजरों का आटा का। ये देखिए, और सॉफ्ट डो हमारा तैयार हो चुका है। तो इसमें अब थोड़ा सा हम सूखा आटा लेंगे बाजरे का परथन के लिए, आप देख सकती हैं। उसके बाद बड़ा छोटा आप किसी भी साइज का लोई बना लें इस तरीके से हाथों से मसलते हुए। ऐसे मसलने के बाद इसे अब हम सूखे आटे में इस तरीके से टिप करेंगे। उसके बाद इसे सूखे आटे से लगाकर चौकी पे इस तरीके से रख कर फैला लेंगे चकला चकला, आप देख सकती हैं। उसके बाद हम बेलन की मदद से हल्का हाथों से इसे बेल लेंगे हम घुमा घुमा कर।
नहीं तो ये टूट सकता है। ये देखिए ये देखिए, ये नॉर्मल रोटी से थोड़ी मोटी ही बनती है। उसके बाद हमने तवा को गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस पे तवा हमारा गर्म हो चुका है तो इसको अब तवा पर हम डाल देंगे। और जब एक तरफ़ से सीख जाएगा तो इसको अब हम पलट देंगे। ये देखिए, और ये तवा पर हमारा रोटी तब तक सीख रहा है तब तक हम दूसरा रोटी बेल लेंगे उसी तरीके से। आप देख सकती हैं, सूखे आटे लगा के हल्के हाथों से इसे दबा देंगे इस तरीके से, और फिर हल्के हाथों से बेलन की मदद से इसे घुमा घुमा कर बेल लेंगे। ये देखिए, और ये रोटी वो नॉर्मल रोटी से थोड़ी मोटी रोटी होती है। ये देखिए, ऐसे अब हम पलट देंगे जब सिन जाएगा। इसे कपड़े के दबा, कपड़ों से दबाते हुए इस तरीके से इसे फुला लेंगे। ये देखिए रोटी हमारा फूल चुका है, ये रोटी फूल चुका है। हमने कहीं ज़्यादा ही दबा दिया इसे तो ये फट गया, इसलिए कैमरे में नहीं दिख रहा। उसके बाद अब हम इसको निकाल लेंगे और घी घी लगाकर इसे गरम गरम परोसे, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। उसके बाद ये दूसरा रोटी हम डाल रहे हैं तवा पर, इसको भी एक तरफ से सीख जाएगा तो इसे अब हम पलट लेंगे। ये देखिए, अब पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी जब सीख जाएगा तो इसे इसे मैं आपको गैस के बर्नर पर फुला के दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसे घुमाते हुए हाथों की मदद से मैं इसे फुला लूँगी। आप चाहें तो यहाँ पे चिमटा का यूज कर सकती हैं, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। ये देखिए, और इसी तरीके से चारों तरफ से घुमा घुमा कर हम इसे फुला लेंगे। और फुलाने के बाद इसे अब हम निकाल लेंगे। ये देखिए, उसके बाद मैं तीसरी रोटी डाल रही हूँ अभी। इसको मैं तवे पे ही घी लगा दूँगी। ये देखिए, इस तरह के से भी आसानी से फूल जाता है। अब आपको जो आसान लगे वैसे बना कर खाइए। खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसका तासीर गर्म होता है तो इसे ठंडा में हमें हफ्ता में एक दिन बनाकर ज़रूर खाना चाहिए। और अब सर्दी आ ही रही है। ये देखिए, और इसी तरीके से बारी बारी से करके सारी रोटी को हम बना लेंगे। बनाने के बाद आप कोई भी सब्जी के साथ सर्व करें। और उलट पुलट कर हम इसे सेक कर निकाल लेंगे अब। और अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको जो रोटी बनाना आसान लगे जिस तरीके से उस तरीके से बनाइए। और इसे अब हम निकाल लेंगे प्लेट में। और ये देखिए रोटी हमारा बनकर तैयार हो चुका है।